को था था पांसमति दान के लिए में बताना चाहूंआ थोड़ी नाइटोजन की कम ज़रुद पढ़ती है क्योंकि उनकी ग्रोथ जादर होती है विशेज कर जैसे हम पूसा बांसमति ग्यारेकिस लेते हैं पूसा बांसमति नंबर वन लेते हैं पूसा बांसमति 1612 लेते हैं या पूसा बासनोती 1401, पूसा बासनोती 1460, इन किसमों को लेते हैं, तो इन में नाइटोजन की लगभग 100 से 110 किलोग्राम नाइटोजन की मातर की जुरूद पढ़ती है, उसको भी लेकिन तीन भागों में बाट के देनी की जुरूद होती है, तो पानी जो है, आपको इस ब पची जिन की होगी है, तो कुछ पौदे किसी कार्ण बस मर गए होंगे, या किसी कार्ण बस कोई बीमारी आगी होगी, जैसे विशेज कर हमारी जो है, इसके अंदर बकाने दीज जाती है, तो उन पौदों को निकाल दें, जिन में बकाने देखी गई है, और या उसके देखना है, आपको जो हमारी कम अबनी वाली किसमे है, उननी को रोपाई करना चाहिए, पूसा 1650 में, पूसा 1509, इनको लगाना चाहिए, जो किसमे हमारी है, बहुत अच्छी है, अच्छी पैदावार देती है, इनका जो रोपाई का अनुमोदन है, वो 20 से 25 जुलाई तक भी कर सकते हैं, तो इसके लिए हम को यह ध्यान रेखने जरोद होती है, कि खेत को जो है, हम लेवलर द्वारा जो है इकसार कर लें, समतल करने के बाद में पानी भरके 5-7 साइंटिमीटर, तो हम पडलर द्वारा जो है, उसकी जुताई करें, और जुताई करते समय जो है, इस बात का ध्यान रखक, कि हम 3-4 बार उसकी जुताई करें और जब हमारा जुताई करने के बाद में और उसके बाद में जो रूपाई करें रूपाई करते समय जो है लाइन से लाइन की दूरी 20 cm ौधे सो वह की दूरी 10 cm रखना हैं और जो है एक स्थान को बोसे तीन पोदे लगाएं और यदि आपकी पोद ज्यादे आबधी की हो गई है अर्था 25 से 30 दिन की या 35 दिन की हो गई है तो उपर से काट के तब ही जो है उसकी पत्तियों को तब ही रोपाई करें तो इस तरीके से जो करेंगे रोपाई तो कल्ले अच्छे बनेंगे और आपकी पैदावार अच्छी होगी और जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है कि देर से रोपाई करते समय भी पोशक्तत प्रवन्न जो है हमको किस्म के अनुसार कर रहे हैं यदि आप मैंने ये दो नों किसमें बताई है देर से रोपाई कर रहें तो आखरी जुताई करते हैं पानी बरते समय तो उस समय कर दे देनी चाहिए लेकिन नाइट्रोजन को जो हमको समय नहीं देना चाहिए बलकि रोपाई के जो है 6-8 दिन बाल पहली मात्रा और एक बटा तीन भाग जो है 25-30 दिन बाद और बची हुई एक बटा तीन भाग जो ह इसको रोपाई के 50-50 के जोमें,